बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा छः में सामाजिक विज्ञान विषय में हमारे अतीत बुक से आखेट, खाद्य संग्रह से भोजन उत्पादन तक आरंभिक मानव। कक्षा सात में विज्ञान विषय में प्राणियों में पोषण अध्याय से अभ्यास प्रश्न भाग तीन। व कक्षा आठ में सामाजिक विज्ञान विषय में संसाधन और विकास, भूगोल बुक से संसाधन एक परिचय।
बच्चों, हम बात कर रहे थे इसके पहले वाले भागों में कक्षा छह की पाठ्य पुस्तक इतिहास की हमारे अतीत भाग एक, जिसका पहला अध्याय हमारा पूर्ण हो चुका था। वहीं इस भाग में हम बात करेंगे अध्याय संख्या दो, जिसका नाम है आखेट संग्रह से भोजन उत्पादन तक की जो क्रियाएँ हैं वो किस प्रकार से होती है। अर्थात आखेट और संग्रह के द्वारा जो मानव भोजन किया करता था उससे वो आगे चल के भोजन के उत्पादन तक पहुँच जाता है और वो किस प्रकार से इस जो यात्रा है वो करता है, इसके बारे में हम देखेंगे भाग एक में। अर्थात इसमें हम देखेंगे बच्चों, आरंभिक जो मानव है वो किस प्रकार से कृषि करना सीखता है, किस प्रकार से पशुपालन और किस प्रकार से वो स्थायी रूप से एक ही स्थान पर बसने की प्रक्रिया के अंतर्गत शामिल होता है। तो इस अध्याय को शुरू करेंगे बच्चों, तुषार नामक एक बालक है और उसकी जो रेल यात्रा की एक कहानी है उसके द्वारा। तो देखिए तुषार की रेल यात्रा की कहानी कि तुषार अपने एक रिश्तेदार की शादी में दिल्ली से चेन्नई के लिए रेल के द्वारा जा रहा था और वो खिड़की वाली सीट पे बैठा था और वो देख रहा था कि किस प्रकार से दृश्य जो है पीछे छूटते हुए जा रहे हैं। तभी तुषार के जो चाचा हैं बच्चों, चाचा ने तुषार के कंधे पर हाथ रखते हुए कहा कि पता है कि जो ट्रेन है इसका विकास कब हुआ? मात्र डेढ़ सौ साल पहले, अर्थात डेढ़ सौ साल पहले से ही लोगों ने रेल से यात्राएँ शुरू करना प्रारंभ किया था। वहीं बस तो इसके कुछ दशक बाद में आई, अर्थात जो सबसे पहले रेल आई और रेल के बाद में बच्चों इसके कुछ दशक बाद में क्या आई, बस आई। तो तुषार बच्चों मन ही मन सोचने लगा कि लोगों के पास आने जाने के लिए जब तेज रफ्तार वाली सवारियाँ अर्थात जो वाहन होते हैं वो नहीं थे तो ये लोग यात्राएँ किया ही नहीं करते होंगे। ये तुषार के मन में विचार आ रहे हैं बच्चों, और वे क्या अपनी सारी जिंदगी एक ही जगह पर बिता दिया करते थे? लेकिन ऐसी बात नहीं है। ये तुषार के मन में विचार आ रहे हैं कि लोग जब बस और ट्रेन अर्थात रेल जो है वो थी ही नहीं तो ये यात्राएँ किस प्रकार से किया करते थे, यात्राएँ के साधन नहीं थे यात्राओं के, तो ये एक ही स्थान पर अपनी सारी जिंदगी बिता दिया करते थे। ये बच्चों तुषार के मन में जो विचार आ रहे हैं वो है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो शुरू करते हैं इस अध्याय को।
देखते हैं कि आरंभिक जो मानव है बच्चों, वो इधर उधर घूमता था और उस घूमने के कारण क्या थे। अब आरंभिक मानव बच्चों, हमने पिछले अध्याय में भी देखा कि जो अपना भोजन की व्यवस्था कर रहा है वो आखेटक अर्थात शिकार के द्वारा और भोजन के संग्रह के द्वारा कर रहा है। आखेटक और खाद्य संग्राहक ये वो लोग हैं जो इस उपमहाद्वीप में 20 लाख वर्ष पहले रहा करते थे। अब इस उपमहाद्वीप में एक शब्द आया उपमहाद्वीप, तो बच्चों हमें ये पता होना चाहिए कि ये कौन से उपमहाद्वीप की बात कर रहे हैं, अर्थात जो एशिया महाद्वीप का दक्षिणी भाग है, भारतीय उपमहाद्वीप, जिसको पहले अध्याय में हमने पढ़ा था, उसके बारे में बात हो रही है। भोजन की जो व्यवस्था करने की विधि है बच्चों, इसी के आधार पर इनको हम क्या कहते हैं, आखेटक और खाद्य संग्राहक मानव के नाम से जानते हैं। जो भोजन इकट्ठा करने की या भोजन की जो व्यवस्था करने की जो विधि थी, अर्थात आखेटक और खाद्य संग्राहक, उसी विधि के नाम पे हम इनको किस नाम से जानते हैं, आखेटक और खाद्य संग्राहक लोग। ये लोग जंगली जानवरों का शिकार करके, मछलियां, चिड़ियां पकड़ के, फल और मूल, दाने, पौधों की पत्तियां, अंडे इत्यादि को भोजन के रूप में शामिल करते थे। अर्थात जो आखेटक और खाद्य संग्राहक मानव है, अर्थात आदि मानव की बात हो रही है, वो किस प्रकार से भोजन करता था उसके बारे में ये हमें बता रहे हैं। अब देखिए बच्चों, जो आखेटक और खाद्य संग्राहक समुदाय है वो एक जगह से दूसरी जगह पर घूमते रहते थे। अर्थात अभी इस समय मानव क्या है कि एक जगह के ऊपर स्थायी रूप से अपने बसावट की प्रक्रिया में शामिल नहीं हुआ है। तो ये एक जगह से दूसरी जगह अपने भोजन की व्यवस्था आखेटक और खाद्य संग्राहक विधि के द्वारा करने के लिए घूमते रहते थे। और जिसके कारण क्या है, कारण की बात करें तो हम देखेंगे कि बच्चों मान लीजिए एक स्थान पर भोजन की जो आपूर्ति है वो क्या हो गई, बाधित हो गई। अर्थात हम किसी भी रूप में समझ सकते हैं कि जैसे कहीं पर जो है अपने पेड़ पौधों की संख्या कम हो गई, या जो इनके जो शिकार करने वाले जो जानवर थे वो एक जगह से दूसरी जगह हो सकता है पलायन कर गए हों, या हो सकता है उनकी संख्याओं में भारी कमी आ गई हो। तो इसलिए जब भोजन की आपूर्ति बाधित होती है तो ये भोजन की तलाश में एक स्थान से अन्य स्थान पर यात्राएं या फिर एक स्थान से दूसरे स्थान जाया करते थे। यह बच्चों पहला पॉइंट। दूसरे पॉइंट की बात करें कि जानवरों का शिकार करने में उनके पीछे पीछे जाना। तो बच्चों आप ये बात दिमाग में बैठा लें कि जो जानवरों का शिकार करने की जो इनकी आखेटक प्रक्रिया थी वो इतनी आसान भी नहीं थी कि इनको आसानी से भोजन मिल जाए। बच्चों ये जो जानवर हैं, इन जानवरों का शिकार करने के लिए कभी-कभार एक एक दो दो दिन जानवर के पीछे नजर रखते थे। अब ये जो जानवर है वो एक जगह से दूसरी जगह चला गया, तो इनके लिए क्या होता था कि जो जानवर जहां चला गया उनके पीछे पीछे शिकार करने के लिए इनको एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना होता था।
तीन बिंदु की बात करेंगे तो मौसम के अनुसार भिन्न भिन्न इलाकों में घूमना। बच्चों, इसमें हम देखेंगे कि एक मौसम में कहीं पर पेड़ पौधों की संख्या, जीव जंतुओं की संख्या बढ़ जाती है, वहीं दूसरे मौसम में वहां पर घट जाती है। तो जिस प्रकार से मौसम में बदलाव आ रहा है उसी प्रकार से ये एक जगह से दूसरे जगह पर क्या हो रहा है, पलायन हो रहे हैं। और पानी की तलाश में विभिन्न जलाशयों पर घूमना। यहाँ पर एक बात ये भी ध्यान रखें कि जब वर्षा का मौसम है अर्थात वर्षा ऋतु का मौसम है, तब सभी जलाशयों में क्या रहता है, जो जल है वो पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध रहता है। लेकिन बच्चों जब ग्रीष्म काल या सूखे की स्थिति हो तो अधिकांश जलाशय सूख जाते हैं और सूखने के कारण ये पानी की तलाश में एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना पड़ता था। अब देखेंगे बच्चों कि जो आरंभिक जो मानव है इसके बारे में हमें जानकारी कैसे मिलती है। तो देखिए बच्चों, पुरातत्वविदों, इसके बारे में हम बात कर चुके हैं बच्चों इस शब्द के बारे में, अर्थात जो पुरातात्विक सामग्रियों का अध्ययन करने वाला विशेषज्ञ क्या कहलाता था, पुरातत्वविद। इनको पत्थरों, लकड़ियों और हड्डियों के द्वारा निर्मित कुछ औजार मिले हैं जिनका निर्माण और उपयोग आखेटक संग्राहक किया करते थे। इन औजारों का जो उपयोग है वो आखेटक और जो संग्राहक मानव समुदाय है वो किया करता था। और इन औजारों का उपयोग किसमें, फल और मूलों को काटने के लिए, हड्डियां और मांस को काटने में, पेड़ों की छाल और जानवरों की जो खाल होती थी उनको उतारने में इन औजारों का उपयोग किया जाता था। वहीं जो पत्थर के औजारों का उपयोग है वो इंसान के खाने योग्य जड़ों जड़ें जो होती थी उनको खोदने के लिए, जानवरों की खाल से जो वस्त्र बने थे उनको सीलने के लिए। इन डायग्राम में आप देख सकते हैं कि इसमें जानवरों की खाल से वस्त्र को सीलते हुए दिखाया गया है। वहीं इसमें क्या है, जो पेड़ों की जो छाल होती है उसको पत्थर के औजारों के द्वारा उतारते हुए दिखाया गया है। अब देखें बच्चों कि जो मानव है वो अपने रहने की जो जगह है उसका निर्धारण किस प्रकार से करता है और उसी जगह का निर्धारण क्यों करता है। देखें पूरा स्थल बच्चों, ऐसा स्थान जहां औजार, बर्तन और इमारतों जैसी वस्तुओं के क्या मिले हों, अपने को अवशेष मिले हों, ये स्थान क्या कहलाता, पुरातत्व स्थान कहलाता है। और इन वस्तुओं का निर्माण लोगों ने अपने काम के लिए किया था और ये वस्तुएं हमें जमीन के ऊपर भी मिलती है, अंदर भी मिलती है, समुद्र और नदी के तल से भी ये वस्तुएं हमें प्राप्त होती है। कहीं पर जमीन के ऊपर मिल जाती है बच्चों, कहीं पे जमीन के अंदर अवशेषों के रूप में दबी हुई है, वही समुद्र और नदी के तल में भी इन वस्तुओं को मानव ने प्राप्त किया है। ये पूरा स्थल नदियों और झीलों के किनारे पर पाए गए हैं। बच्चों नदियों और झीलों के किनारे पर ही क्यों पाए गए? क्योंकि वहां पर पर्याप्त मात्रा में क्या रहता था, जल उपलब्ध रहता था। मानव ऐसे स्थानों को चुनाव करता है जहाँ पर अच्छे पत्थर मिल सके। बच्चों यहाँ पे ध्यान रखना कि ये जो काल है वो पत्थर का काल है और इस काल में सबसे महत्वपूर्ण जो मानव के लिए जो धातु है, जिसके औजार, बर्तन, उपकरण इत्यादि बनाए जाते हैं, वो है केवल और केवल पत्थर। इसलिए इस समय मानव का एक ही लक्ष्य रहेगा कि जहाँ पर अच्छी गुणवत्ता के पत्थर हो वहाँ पर वो क्या करेगा, अपना निवास स्थान बनाएगा। क्योंकि इस काल में बच्चों क्या है, पत्थर के उपकरण अपना महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। अन्य लोहा, कांसा, तांबा इत्यादि सभी प्रकार के जो धातु हैं वो अभी तक इस मानव से क्या है, बहुत दूर है। क्योंकि अभी मानव क्या है, आदि मानव है और इसके लिए सबसे महत्वपूर्ण जो है औजारों को जो निर्मित कर सके वो है पत्थर। बच्चों ये जो उस समय का जो भारतीय उपमहाद्वीप का नक्शा अपने सामने दिखाई दे रहा है और इसमें काफी सारे जो स्थान है वो अपने इस अध्याय में काम आएँगे। तो सबसे आप पहले देखें कि जो जम्मू कश्मीर का ये जो क्षेत्र है इसमें एक स्थान है अपने सामने और उस स्थान का नाम हम लोग देखेंगे कि उस स्थान का नाम क्या है बच्चों, बुर्ज होम। अर्थात बुर्ज होम स्थान जम्मू कश्मीर में, अर्थात वर्तमान जो जम्मू कश्मीर का भाग है वहां पर ये बुर्ज होम स्थान स्थित है, बुर्ज होम। वहीं पे बात करें वर्तमान पाकिस्तान में तो यहाँ पर एक स्थान है, उसका नाम है बच्चों मेहरगढ़। मेहरगढ़ कहाँ पर है, वर्तमान पाकिस्तान के अंदर स्थित है। वहीं पे यदि मध्य भारत की बात करें तो यहाँ पर बच्चों है एक स्थान अपने सामने भीम बेटका। यहाँ पर भीम बेटका नामक स्थान से गुफाएँ भी मिली है। वहीं इसके पास में कोल्डी हवा, महागढ़ा, इधर की बात करें तो इधर चिरांद है, यहाँ पर कोलकाता है और यहाँ पर दाओजली हेडिंग है। वहीं बच्चों इसके नीचे वाले भाग में हम बात करें तो हम देखेंगे कि जो दक्षिण भारत है वहां पर आंध्र प्रदेश, वर्तमान आंध्र प्रदेश में कुरनूल की गुफाएँ वो है वो अपने लिए आज भी एक महत्वपूर्ण स्थान रखती है। दक्षिण भारत में आंध्र प्रदेश नामक जो राज्य है उसमें ये कुरनूल की गुफाएँ क्या है, स्थित है। यहाँ पर गुफाओं के अंदर मानव ने क्या किया है बच्चों, डायग्राम अर्थात चित्र बनाए हैं और वो चित्र बनाए हैं चट्टानों के ऊपर, इसलिए उनको क्या नाम से जानेंगे, शैल चित्रों के नाम से जानेंगे। वहीं यहाँ पर महाराष्ट्र में इनाम गाँव नामक सभ्यता भी मिली है। दक्षिण भारत में एक स्थान और है वो है ब्रह्मगिरी। अब बच्चों बात करेंगे इन सभी स्थानों के बारे में, किस किस प्रकार से इनका उपयोग होता है, आप नक्शे में इनका ध्यान रखें। अब देखें बच्चों कि जो शैल चित्र है वो क्या है और कहाँ पर अपने को मिले हैं। तो शैल चित्र अभी मैंने बात की थी कि जो मानव है वो कहाँ रहता है, गुफाओं के अंदर रहता है और इन गुफाओं में क्या कर रहा है वो मानव अलग-अलग प्रकार के प्रकृति से संबंधित क्या है, चित्र पत्थर के ऊपर उकेर रहा है। और ये जो चित्र हैं, ये चित्र क्या कहलाएँगे? शैल चित्र कहलाएँगे। देखिए बच्चों, जिन गुफाओं में लोग रहते थे उनमें से कुछ की दीवारों पर क्या मिले हैं? चित्र मिले हैं। और कुछ सुंदर उदाहरण इसमें हमें मध्य प्रदेश और दक्षिणी उत्तर प्रदेश की गुफाओं से मिले हैं। इनमें से जंगली जानवरों का बड़ी कुशलता से सजीव चित्रण किया गया है। अर्थात इस समय मानव प्रकृति के अत्यधिक करीब है, प्रकृति के अंदर रहता है, इसलिए ये चित्र किन चीजों का करेगा चित्रण? प्रकृति से संबंधित ही जो जीव जंतु है उन्हीं का क्या करेगा? चित्रण करेगा। अब देखिए बच्चों, जो भीमबेटका अभी हमने देखा था स्थान नक्शे में, जो आधुनिक अभी वर्तमान में मध्य प्रदेश राज्य के अंतर्गत स्थित है, इससे पुरातात्विक स्थल से क्या मिला है वो देखें। इस पुरातत्व स्थल पर गुफाएँ और कंदराएँ मिली है। जो नर्मदा नदी का घाटी का क्षेत्र है वहां पर यह स्थान स्थित है और उसके पास में स्थित इन गुफाओं में क्या है, लोग इसलिए रहते थे क्योंकि बच्चों गुफाओं में रहने से लोगों को बारिश से, धूप से और हवाओं से क्या मिलेगी? राहत मिलेगी। प्रकृति जो प्रतिकूल वातावरण इनके लिए पैदा करती है उसमें इनको क्या मिलती है? राहत मिलती है। अब देखें बच्चों, मानव ने आग की खोज किस प्रकार से की। हम देखें कि दक्षिण भारत में अभी हमने देखा था मानचित्र में कि कुरनूल नामक एक स्थान है जो वर्तमान में आंध्र प्रदेश में स्थित है। दक्षिण भारत में कुरनूल की गुफाएं जो आंध्र प्रदेश में, वहां से क्या मिले बच्चों? राख के अवशेष मिले हैं। अर्थात जो आदि मानव या आरंभिक मानव है वो आग से भी परिचित था। ये अवशेष हमें इस बात का संकेत देते हैं। अर्थात जो मानव है वो क्या है? आग से परिचित है। और संभवतः इन्होंने आग का प्रयोग किस लिए किया होगा बच्चों? एक तो प्रकाश के लिए किया होगा, मांस भूनने के लिए किया होगा, या फिर जंगली जानवरों को जो इनको खतरा पैदा करते थे उनको दूर भगाने के लिए इन्होंने आग का प्रयोग संभवतः किया होगा। अब बच्चों बात करेंगे कि जो इस काल में जो सबसे महत्वपूर्ण जो धातु है मानव के लिए, अर्थात जिसके औजार औजार वो बना सकता है, वो कौन सी है? पत्थर है। न कि किसी भी प्रकार की जो मूल धातु है, लोहा, इस प्रकार से तांबा इत्यादि कोई भी धातु नहीं है। यहाँ पर जो उपकरण बनाए जा रहे हैं या जो औजार बनाए जा रहे हैं वो केवल और केवल किसके बनाए जा रहे हैं? पत्थर के बनाए जा रहे हैं। तो सबसे पहले देखें कि इसको पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल के अंतर्गत विभाजित किया गया है। हम देखेंगे बच्चों जो पूरा पाषाण काल है, पाषाण का मतलब ही क्या है बच्चों? पत्थर है। यहाँ पे एक बात ध्यान रखें कि इस पाषाण का अर्थ क्या है? पत्थर। और इस पाषाण काल का समय क्या है?
20 लाख वर्ष पूर्व से बारह हज़ार वर्ष पूर्व का ये जो समय है, पूरा का अर्थ होता है बच्चों प्राचीन और पाषाण का अर्थ होता है पत्थर, अर्थात प्राचीन समय जहाँ पर पत्थर क्या था, एक महत्वपूर्ण स्थान रखता था। इसका समय 20 लाख वर्ष से बारह हज़ार वर्ष पूर्व माना गया है। वहीं इसमें विभाजन करके हमें आरंभिक पूरा पाषाण काल, मध्य पूरा पाषाण काल और उत्तर पूरा पाषाण काल में विभाजित किया गया है। और ये जो मानव इतिहास की बच्चों जो अधिकांश घटनाएँ हैं वो कौन से काल की है? पूरा पाषाण काल की है। अर्थात मानव के इतिहास में जो भी अधिकांश घटनाएँ घटित हुई उन सभी घटनाओं का संबंध किससे है? पूरा पाषाण काल से है। वहीं मध्य पाषाण काल की बात करें तो ये बच्चों पर्यावरण में बदलाव का काल है और इसका समय है बारह हजार वर्ष पूर्व से दस हजार वर्ष पूर्व का समय जो है मध्य पाषाण काल के अंतर्गत आएगा। और इस मध्य पाषाण काल और पूरा पाषाण काल की तुलना करेंगे तो पूरा पाषाण काल में जो पत्थर के औजार और उपकरण है उनका आकार क्या था बच्चों? बड़ा था, क्योंकि उस समय शुरुआती औजार बनाए जा रहे थे मानव के द्वारा, इसलिए पूरा पाषाण काल में पत्थर के औजारों और उपकरणों का आकार क्या रहेगा? बड़ा रहेगा। धीरे धीरे मानव अपनी सोच को विकसित करते हुए इन पत्थर को औजारों का आकार क्या किया? छोटा किया। अर्थात ये जो पत्थर के औजार हैं वो कैसे होते थे? छोटे होते थे और इनको बोला था लघु पाषाण, माइक्रोलिथ बोला जाता है इनको। जो छोटे छोटे पत्थर के औजार होते हैं इनको क्या बोलेंगे? लघु पाषाण बोलेंगे। वहीं इसके जो अंत का समय है वो नव पाषाण काल के नाम से जाना जाता है और ये समय बच्चों दस हजार वर्ष पूर्व से इस युग में क्या होता है? प्रारंभ होता है। अर्थात जो दस हजार पूर्व से नव पाषाण काल का क्या हो रहा है? प्रारंभ हो रहा है। अब देखें कि जो जलवायु है वो किस प्रकार से बदल रही है और जलवायु के बदलने से जो आदि मानव या आरंभिक जो मानव है उसकी जीवन शैली पर क्या प्रभाव पड़ेगा। लगभग हमने देखा बच्चों अभी मध्य पाषाण काल में कि लगभग बारह हजार वर्ष पूर्व में दुनिया की जलवायु में क्या आए, बड़े बदलाव देखने को मिले और इसमें तापमान बढ़ने लगा। परिणाम स्वरूप बच्चों कई क्षेत्रों में क्या है कि जो घास के मैदान बनने लगे। अब घास के मैदान बनेंगे तो घास को खाने के लिए जीव जंतु भी बनेंगे। अर्थात जो हिरण है, बारहसिंगा है, भेड़ है, बकरी है, गाय, ऐसे जानवरों की संख्या भी क्या हो गई बच्चों, घास के मैदानों के बढ़ने के साथ साथ में इनकी संख्या भी क्या हो गई, बढ़ गई। और ये जो ये लोग हैं इनका क्या करते थे, शिकार करते थे और धीरे धीरे इन जानवरों की खाने पीने की आदत खा, भाई ये जानवर क्या खाते हैं, क्या पीते हैं और इन जानवरों के प्रजनन अर्थात जो बच्चे देने का जो समय है उन सभी की जानकारी प्राप्त करके अपनी जो स्थानीय आवश्यकता है मानव को उसके अनुसार ये पूरा करने का सोचने लगे।
और इनको पालने की बात इनके दिमाग में आई। अर्थात जो ये जो जानवर है इनको क्या करेंगे, पालेंगे। यहाँ पर क्या है बच्चों, पशुपालन के जो साक्ष्य हैं वो अपने को दिखाई दे रहे हैं कि मानव शुरुआत में पशुओं को पालने के बारे में क्यों सोच रहा है। और साथ ही इस काल में मछली भी भोजन का एक महत्वपूर्ण स्रोत बन गई। अब हम देखेंगे बच्चों कि जो मानव है वो धीरे-धीरे किस प्रकार से खेती और पशुपालन की क्रियाओं की शुरुआत करता है। देखिए बच्चों, उपमहाद्वीप के भिन्न-भिन्न इलाकों में गेहूं, जौ, धान जैसे अनाज प्राकृतिक रूप से उगने लगे और संभवतः मानव ने इन अनाजों का भोजन के लिए बटोरना शुरू किया। और मानव ये जानने का बच्चों यहाँ पे प्रयास कर रहा है कि ये अनाज कहाँ पर उगते हैं और इनके उगने के लिए क्या परिस्थितियां चाहिए, अर्थात क्या तापमान चाहिए और वहां पर किस प्रकार की वर्षा चाहिए, ये अनाज कहाँ उगते थे और कब पक कर तैयार होते थे, इन सभी के बारे में मानव जानने का प्रयास कर रहा है। और धीरे-धीरे मानव क्या कर रहा है, इन अनाजों को खुद पैदा करना सीख कर क्या बन गया, कृषक बन गया। अब कृषक बन गया है तो ये मानव क्या करेगा, धीरे-धीरे जानवरों को पालतू बनाकर क्या करेगा, पशुपालन की क्रिया की शुरुआत भी कर देगा। इसी तरह लोगों ने अपने घरों के आसपास चारा रखकर जानवरों को अपनी ओर आकर्षित बनाया होगा। इससे क्या हो रहा है, मानव कृषि के साथ साथ में पशुपालन की क्रिया की ओर भी अपने कदम बढ़ा रहा है। सर्वप्रथम मानव ने बच्चों जिस जंगली जानवर को पालतू बनाया होगा वह बच्चों माना जाता है कि कुत्ते का क्या था, जंगली पूर्वज था। और धीरे धीरे ये लोग भेड़, बकरी, गाय, सुअर जैसे जो जानवर हैं उनको घरों के नजदीक आने को क्या कर रहे थे, उत्साहित करते थे। इनको अपनी और अपने जो जीवन शैली है, अपने घर जो है, इनकी ओर ये क्या करते थे, इनको आकर्षित करते थे और नजदीक आने पर ये क्या करते थे, इनको धीरे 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 पालतू बना लेते थे। और ये जानवर क्या रहते थे बच्चों, झुंड में रहते थे और घास खाते थे। अब घास और इन सभी का उत्पादन मानव ने क्या कर दिया, प्रारंभ कर दिया। और इन जो जानवरों को जंगली जानवरों से मानव क्या करता था, सुरक्षा प्रदान किया करता करता धीरे धीरे क्या बन गया, मानव पशुपालक भी बन गया। तो इसमें हमने देखा बच्चों, मानव जो है आदि मानव, वो किस प्रकार से खेती को प्रारंभ कर रहा है, कृषक बन रहा है और खेती के साथ साथ में एक पशुपालन की क्रिया के द्वारा पशुपालक भी बन रहा है। अब ये जो पशुपालन और खेती की क्रिया है बच्चों, इसको पूर्ण होने में अधिक समय लगता है। ऐसा नहीं है कि एक पौधा उग गया और हाथों हाथ ही बड़ा हो गया। इनको फसलों को पक कर तैयार होने में समय लगता है। समय लगता है तो मानव को क्या करना पड़ेगा बच्चों, एक ही स्थान पर रुके रहना पड़ेगा। और ये जो रुके रहने की प्रक्रिया है यही क्या है बच्चों, बसने की प्रक्रिया है। अर्थात मानव के द्वारा जो पौधे उगाने और जानवरों की देखभाल करने को ही क्या बोलेंगे, बसने की प्रक्रिया बोलेंगे। अपनाए गए ये पौधे बच्चों और जानवर जंगली पौधों और जानवरों से क्या होते थे, कुछ भिन्न होते थे, क्योंकि इनका लोगों के द्वारा क्या किया जाता था बच्चों, चुनाव किया जाता था।
चुनाव की प्रक्रिया में ये जंगली पौधों और जंगली जानवरों से क्या होते थे? भिन्न होते थे। इन पौधों और जानवरों के बीमार होने की जो संभावनाएँ हैं वो क्या रहती थी बच्चों? सबसे कम रहती थी। इसीलिए मानव क्या करता था? ऐसे जानवरों और पौधों का चुनाव किया करता था। इन पौधों से बड़े अनाज पैदा होते होते इनके जो बीज हैं इनको भी मानव पुनः उगाने के लिए संभाल कर रखता था, ताकि अगली बार जब फसल उगाए मानव तो उनको अच्छे बीज, अच्छी गुणवत्ता से युक्त बीज उनको मिल सके। अब जानवरों की प्रजनन प्रक्रिया में अहिंसक जानवरों का चुनाव किया जाता था, जिससे क्या है कि जो आने वाली जानवरों की पीढ़ी है वो भी बच्चों क्या रहे, अहिंसक प्रवृत्ति की रहे। और जंगली जानवरों की तुलना में पालतू जानवरों के जो दांत और सींग होते हैं वो क्या होते हैं बच्चों, छोटे होते हैं। बच्चों एक जब जंगली सुअर है और एक वहीं दूसरी तरफ हम देखें कि एक पालतू सुअर है, तो पालतू सुअर और जंगली सुअर के दांतों के आकार में भिन्नता देखने को मिलेगी। पुस्तक में एक डायग्राम दिया गया है जिसमें एक छोटे दांत दिखाए गए हैं और एक डायग्राम में बड़े दांत दिखाए गए हैं। तो छोटे जो दांत हैं वो बच्चों पालतू सुअर के, वहीं जो बड़े दांत हैं वो जंगली सुअर के दांत होते हैं। बसने की ये प्रक्रिया लगभग बारह हजार वर्ष पूर्व शुरू हुई, जो पूरी दुनिया में धीरे धीरे बच्चों क्या हुई, चलती रही। वास्तव में आज हम जो भोजन करते हैं तथा जिन पशुओं को पालते हैं वो इसी प्रक्रिया की देन है। बच्चों हमारे द्वारा जो आज खेती की जाती है और पशुपालन की क्रियाएं की जाती है उसका शुरुआत बच्चों कुछ इस प्रकार से आदि मानव ने ही कर दिया था। तो बच्चों ये था अध्याय दो का पहला भाग और इसके आगे का भाग जो है वो हम करेंगे भाग संख्या दो में। तब तक के लिए धन्यवाद।
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा सात में विज्ञान विषय में प्राणियों में पोषण अध्याय से अभ्यास प्रश्न भाग तीन।
बच्चों, हम पढ़ रहे हैं कक्षा सात का विज्ञान विषय का अध्याय दो, प्राणियों में पोषण। बच्चों, इस पाठ को पिछले वीडियो में हमने कंप्लीट कर लिया था। हमने मनुष्य में पाचन की प्रक्रिया को अच्छे से समझ लिया था। इसी के साथ साथ बच्चों, हमने घास खाने वाले जंतु और अमीबा में भोजन का पाचन किस प्रकार से होता है इसे भी समझा था। बच्चों, इस भाग में करेंगे हम इस पाठ के अभ्यास प्रश्न जो कि हमारी पाठ्य पुस्तिका में दिए गए हैं। तो जल्दी से अपनी कॉपी और पेन लेकर तैयार हो जाइए। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है बच्चों, उचित शब्द द्वारा रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। यहाँ पर हमें कुछ रिक्त स्थान दिए गए हैं जिन्हें हमें सही शब्दों से पूरा करना है। तो पहला कथन है बच्चों कि मानव पोषण के मुख्य चरण डैश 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 एवं डैश हैं। तो कौन कौन से होते हैं बच्चों? सबसे पहले हम क्या करते हैं, भोजन का अंतर्ग्रहण करते हैं। तो पहला चरण क्या हो जाएगा यहाँ पर, भोजन का अंतर्ग्रहण। दूसरा, उसके बाद में जब हम अंतर्ग्रहण करते हैं तो क्या होता है बच्चों, भोजन का पाचन होता है। तो अगला चरण हो जाएगा भोजन का पाचन। जब इस भोजन का पाचन हो गया तो क्या होगा, अब इस भोजन का अवशोषण होता है। तो तीसरा चरण क्या आ जाएगा बच्चों, अवशोषण।
अब जब इस भोजन का अवशोषण हो गया तो क्या होगा? इसका उपयोग जटिल पदार्थों में को बनाने में किया जाएगा। तो उसे हम क्या कहते हैं बच्चों? उसे हम कहते हैं स्वांगीकरण। तो नेक्स्ट स्टेप हो जाएगा यहाँ पर स्वांगीकरण। और सबसे लास्ट में क्या होगा? जो अपचित भोजन है उसका हम क्या करते हैं? निष्कासन कर देते हैं। तो सबसे लास्ट चरण हो जाएगा बच्चों इसका निष्कासन। चलिए दूसरा कथन देखते हैं। मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि का नाम डैश है। बच्चों कौन सी है सबसे बड़ी ग्रंथि? यकृत होती है। यकृत क्या है? एक पाचक ग्रंथि होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आमाशय में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एवं डैश का स्राव होता है जो भोजन पर क्रिया करते हैं। तो बच्चों हमने पढ़ा था कि आमाशय के अंदर हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और पाचक रसों का स्रावण होता है। तो क्या आ जाएगा यहाँ पर? पाचक रस का स्राव होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है बच्चों, क्षुद्रांत की आंतरिक भित्ति पर अंगुली के समान अनेक प्रवर्ध होते हैं जो क्या कहलाते हैं बच्चों? जिन्हें हम रसांकुर या दीर्घरोम कहते हैं। तो क्या आ जाएगा बच्चों यहाँ पर? इन्हें हम क्या कहते हैं? रसांकुर या इन्हें बच्चों दीर्घरोम भी कहते हैं। नेक्स्ट है, अमीबा अपने भोजन का पाचन डैश में करता है। तो अब हमने पढ़ा था बच्चों, किसमें करता है अमीबा भोजन का पाचन? खाद्य धानी में। तो क्या आ जाएगा यहाँ पर? अमीबा अपने भोजन का पाचन किसमें करता है? खाद्य धानी में करता है। चलिए ये प्रश्न यहाँ पर कंप्लीट हो गया। अगला प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट है बच्चों, सत्य एवं असत्य कथनों को चिन्हित कीजिए। यहाँ पर हमें ट्रू और फॉल्स बताने हैं, कौन सा कथन यहाँ पर सही है और कौन सा कथन गलत है। तो पहला कथन है बच्चों, मंड का पाचन आमाशय से प्रारंभ होता है। तो बच्चों हमने पढ़ा था कि मंड का पाचन कहाँ से चालू हो जाता है? मुख गुहिका से हो जाता है। जब भोजन में लार मिलती है तो वहीं से मंड का पाचन शुरू हो जाता है। तो कथन कैसा हो जाएगा बच्चों? गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है, जीभ लाला ग्रंथि को भोजन के साथ मिलाने में सहायता करती है। तो बच्चों यहाँ क्या दिया है हमें? लाला ग्रंथि को, लाला ग्रंथि को नहीं मिलाती है बच्चों, जीभ क्या करती है? लार को भोजन के साथ में मिलाने का कार्य करती है। तो ये कथन भी कैसा हो जाएगा? गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है, पित्ताशय में पित्तरस अस्थायी रूप से भंडारित होता है। तो ये कथन कैसा है बच्चों? बिल्कुल सही है। पित्ताशय में क्या होता है? पित्तरस इकट्ठा होता है। नेक्स्ट है, रूमिनेंट निगली हुई घास को अपने मुख में वापस लाकर धीरे धीरे चबाते रहते हैं। तो ये कथन भी कैसा है बच्चों? बिल्कुल सही है। रूमिनेंट क्या करते हैं? पहले भोजन को जल्दी जल्दी निगल कर अपने आमाशय में इकट्ठा कर लेते हैं और बाद में क्या करते हैं? उसे धीरे धीरे अपने मुख में लाकर चबाते रहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से सही विकल्प पर राइट का निशान लगाइए। तो बच्चों यहाँ पर पहला प्रश्न दिया है, वसा का पूर्ण रूपेण पाचन जिस अंग में होता है वह है। तो बच्चों वसा का पाचन पूरी तरह से कहाँ पर होता है? क्षुद्रांत यानी कि छोटी आंत में होता है। नेक्स्ट है, जल का अवशोषण मुख्यतः जिस अंग द्वारा होता है वह है। तो बच्चों, हमने पढ़ा था कि क्षुद्रांत में भोजन का पाचन पूरी तरह से हो जाता है और भोजन कहाँ पहुँच जाता है? बृहदांत्र में पहुँच जाता है, जहाँ पर क्या होगा कि उस भोजन में से जल का और खनिज लवणों का अवशोषण किया जाता है। तो कहाँ पर होता है बच्चों? ये बृहदांत्र में होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, कॉलम ए में दिए गए कथनों का मिलान कॉलम बी में दिए गए कथनों से कीजिए। बच्चों, यहाँ पर कॉलम ए में हमें कुछ शब्द दिए गए हैं और कॉलम बी में भी कुछ शब्द दिए गए हैं जिन्हें हमें सही मिलान करना है। तो बच्चों, सबसे पहले हमें दिया है कार्बोहाइड्रेट। तो कार्बोहाइड्रेट में का पाचन का उत्पादन क्या होता है बच्चों? शर्करा होता है। नेक्स्ट है प्रोटीन। प्रोटीन का पाचन उत्पाद क्या होता है बच्चों? एमिनो अम्ल। और वसा का क्या होता है बच्चों? वसा अम्ल और ग्लिसरॉल। तो इस तरह से हमारा ये प्रश्न कंप्लीट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, दीर्घ रोम क्या है, वह कहाँ पाए जाते हैं एवं उनके कार्य क्या हैं? तो बच्चों, हमें पता है कि क्षुद्रांत की आंतरिक भित्ति पर जो है कुछ क्या पाई जाती है? प्रवर्धनुमा संरचनाएं पाई जाती है। उन्हें क्या कहते हैं हम? दीर्घ रोम या रसांकुर कहते हैं। तो ये कहाँ मिलेंगे बच्चों? हम हमें ये मिलेंगे क्षुद्रांत की आंतरिक सतह पर। और उनका कार्य क्या होता है बच्चों? ये पचित भोजन के अवशोषण के लिए सतह के क्षेत्रफल को बढ़ा देते हैं। क्या बढ़ाते हैं? ये तल क्षेत्र को वहां पर बढ़ा देते हैं, जिससे क्या होगा? अधिक सतह से भोजन का अवशोषण हो पाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, पित्त कहाँ निर्मित होता है? यह भोजन के किस घटक के पाचन में सहायता करता है? तो बच्चों, पित्त का निर्माण कहाँ पर होता है? यकृत में होता है। और ये किसके पाचन में सहायता करता है बच्चों? ये भोजन में उपस्थित वसा के पाचन में सहायता करता है। पित्तरस क्या करेगा? वसा का पाचन करेगा और किसमें बदल देगा उसे? वसा अम्ल और ग्लिसरॉल में बदल देता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, उस कार्बोहाइड्रेट का नाम लिखिए जिनका पाचन रूमिनेंट द्वारा ही किया जाता है परंतु मानव द्वारा नहीं, इसका कारण बताइए। तो बच्चों, हमने पढ़ा था कि जो रूमिनेंट्स होते हैं क्या करते हैं? घास खाते हैं और घास के अंदर सेलुलोज उपस्थित होता है और इस सेलुलोज का पाचन केवल रूमिनेंट्स ही कर सकते हैं, मनुष्य के द्वारा इसका पाचन नहीं होता है। क्यों नहीं होता है बच्चों? क्योंकि इन रूमिनेंट की आहार नाल में कुछ ऐसे जीवाणु पाए जाते हैं जो इस सेलुलोज का पाचन कर सकते हैं, जबकि मनुष्य के आहार नाल में ये जीवाणु अनुपस्थित होते हैं। तो क्या लिख सकते हैं हम इसमें कि सेलुलोज का पाचन रूमिनेंट के द्वारा किया जाता है परंतु मानव के द्वारा नहीं, क्योंकि घोड़ा, खरगोश आदि जंतुओं में क्षुद्रांत एवं बृहदांत्र के बीच में एक थैलीनुमा संरचना होती है जिसे क्या कहते हैं बच्चों? अंधनाल कहते हैं। और इसमें सेलुलोज का पाचन करने के लिए कुछ जीवाणु उपस्थित होते हैं। ये जीवाणु क्या होते हैं? मनुष्य के आहार नाल में अनुपस्थित होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, क्या कारण है कि हमें ग्लूकोज से ऊर्जा तुरंत प्राप्त हो जाती है? तो बच्चों, हमने पढ़ा था कि ग्लूकोज का क्या होता है? ऑक्सीजन की उपस्थिति में विघटन होता है। किसमें? कार्बन डाइऑक्साइड और जल में, और इस प्रक्रिया में ऊर्जा मुक्त होती है। तो क्या होगा? ग्लूकोज का जैसे ही विघटन होगा तो हमें तुरंत ऊर्जा प्राप्त हो जाएगी। तो क्या लिखेंगे हम कि हमारे शरीर में ग्लूकोज का विघटन ऑक्सीजन की सहायता से किसमें होता है? कार्बन डाइऑक्साइड और जल में हो जाता है, और इस प्रक्रम में क्या भी होता है? ऊर्जा मुक्त होती है, और यह ऊर्जा हमारे शरीर के विभिन्न भागों को तुरंत उपलब्ध हो जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, आहार नाल के कौन से भाग द्वारा निम्न क्रियाएं संपादित होती है? तो इसमें बच्चों पहले ही क्रिया दी है हमें, पचे भोजन का अवशोषण। तो कहाँ पर होगा बच्चों? पचे भोजन का अवशोषण होता है क्षुद्रांत में। क्षुद्रांत में क्या होता है? भोजन का पूरी तरह से पाचन होता है और वहीं पर इसका अवशोषण हो जाता है। नेक्स्ट है भोजन को चबाना। तो भोजन को चबाने की क्रिया कहाँ होती है बच्चों? मुख गुहा में। मुख गुहा में हम क्या करते हैं? भोजन का अंतर्ग्रहण करते हैं और दांतों की सहायता से इसे हम चबाते हैं। नेक्स्ट है जीवाणु नष्ट करना। तो जीवाणु नष्ट करने की क्रिया कहाँ पर होती है? आमाशय में होती है। किसके द्वारा होती है बच्चों ये? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के द्वारा। चलिए नेक्स्ट है भोजन का संपूर्ण पाचन। भोजन का संपूर्ण पाचन कहाँ पर होगा बच्चों? क्षुद्रांत में होता है। क्षुद्रांत यानी कि छोटी आंत में भोजन का संपूर्ण पाचन होता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं मल का निर्माण। तो मल का निर्माण कहाँ पर होता है बच्चों? बृहदांत्र में होता है। यानी कि बृहदांत्र को हम क्या भी कहते हैं बच्चों? बृहदांत्र को हम बड़ी आंत्र भी कहते हैं। तो ये क्वेश्चन हमारे यहाँ पर कंप्लीट हो गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, मानव एवं अमीबा के पोषण में कोई एक समानता एवं एक अंतर लिखिए। तो बच्चों यहाँ पर हम यदि मानव और अमीबा के पाचन में यदि समानता की बात करें तो दोनों में ही क्या होता है, जो जटिल खाद्य पदार्थ है उन्हें सरल खाद्य पदार्थों में बदला जाता है। और यदि हम अंतर देखें तो मानव के अंदर एक विकसित पाचन तंत्र पाया जाता है, जबकि अमीबा के अंदर जो है इस प्रकार के पाचन तंत्र का अभाव होता है। तो क्या लिख सकते हैं बच्चों हम कि मानव एवं अमीबा दोनों में पाचन के दौरान जटिल खाद्य पदार्थ किसमें परिवर्तित होते हैं? सरल खाद्य पदार्थ में परिवर्तित होते हैं। और इस प्रक्रम में क्या होता है बच्चों? ऊर्जा मुक्त होती है। यदि हम अंतर देखें तो मानव में विकसित पाचन तंत्र पाया जाता है, जबकि अमीबा क्या है, एक कोशिकीय जीव होता है और इसी कारण इसमें विकसित पाचन तंत्र का अभाव होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, कॉलम ए में दिए गए शब्दों का मिलान कॉलम बी के उचित कथन से कीजिए। बच्चों यहाँ पर हमें कॉलम ए में कुछ शब्द दिए गए हैं और कॉलम बी में कुछ कथन दिए गए हैं जिनका हमें सही मिलान करना है। तो पहला शब्द दिया बच्चों लाला ग्रंथि। तो ये लाला ग्रंथि क्या करती है बच्चों? लाला रस का स्रावित करती है, यानी कि लार रस स्रावित करती है। नेक्स्ट है आमाशय। आमाशय क्या करता है बच्चों?
आमाशय अम्ल का निर्मोचन करता है। नेक्स्ट है यकृत। यकृत क्या करती है बच्चों? यकृत जो है वो पित्त का स्रावण करता है। नेक्स्ट है मलाशय। मलाशय में क्या होगा बच्चों? मलाशय में बिना पचे भोजन का भंडारण होता है। अगला है क्षुद्रांत। क्षुद्रांत में क्या होगा बच्चों? पाचन पूरा होता है। यहाँ पर क्या होता है? पाचन की प्रक्रिया पूरी हो जाती है। नेक्स्ट है बृहदांत्र। बृहदांत्र में क्या होता है बच्चों? जल का अवशोषण होता है। तो ये हमारा क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट हो गया। बढ़ते हैं हम अगले प्रश्न की ओर। नेक्स्ट है चित्र में दिए हुए पाचन तंत्र के आरेख को नामांकित कीजिए। तो बच्चों यहाँ पर हमने जो है इसे नामांकित किया है। तो यहाँ जो है ये वाला भाग है थैलीनुमा संरचना, ये क्या है बच्चों? आमाशय है। इसके अलावा ये कौन सी ग्रंथि है बच्चों? यहाँ पर अग्नाशय ग्रंथि है। और आगे ये जो भाग है बच्चों ये क्या है? क्षुद्रांत है। और ये जो मोटी हमें नली दिखाई दे रही है क्या है बच्चों? बृहदांत्र है। बृहदांत्र आगे किसमें खुलता है? मलाशय में खुलता है। और इस मलाशय के आगे वाला भाग क्या कहलाता है बच्चों? गुदा कहलाता है। तो इस तरह से हम इस पाचन तंत्र को नामांकित कर सकते हैं।
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा आठ में सामाजिक विज्ञान विषय में संसाधन और विकास, भूगोल बुक से संसाधन एक परिचय।
आज अध्ययन कर रहे हैं कक्षा आठ की सामाजिक विज्ञान की पाठ्यपुस्तक संसाधन और विकास के अध्याय एक संसाधन के अंतर्गत भाग एक में चर्चा करेंगे, संसाधन एक परिचय। प्यारे बच्चों, आप सभी जानते हैं ये पृथ्वी संसाधनों का अजायब घर है। भांति भांति के संसाधन इंसान की जरूरत के लिए उपलब्ध हैं, बशर्ते इंसान ने उन्हें अपने बुद्धि विवेक से पहचाना हो। तो कॉपी पेंसिल लेकर हो जाइए तैयार, देखते हैं संसाधन। सबसे पहले संसाधन की परिभाषा क्या होती है। संसाधन की बहुत आसान परिभाषा है कि ऐसी वस्तुएं जो मनुष्य की आवश्यकताओं को क्या करती हैं, पूरी करती हैं, और ये सभी चीज़ें मनुष्य को प्रकृति द्वारा उपहार स्वरूप या निःशुल्क कह सकते हैं जो प्रकृति ने मनुष्य को प्रदान की हैं। इस पृथ्वी पर जीवन है तो उसके साथ बहुत सारे संसाधन भी मनुष्य को प्रदान किए गए हैं। लिखिए, प्रत्येक वस्तु जिसका उपयोग आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए किया जा सकता है, मतलब मनुष्य की ज़रूरतों को जिन जिन वस्तुओं से, जिन जिन चीज़ों से पूरा किया जा सकता है, वह सभी क्या कहलाएंगे, वह सभी संसाधन की श्रेणी में आते हैं। उदाहरण के लिए आप लिख सकते हैं कपड़े, बर्तन, कंघा, शहद की बोतल, किताबें, जल, विद्युत, रिक्शा, सब्जियां। ये सब इस चित्र के माध्यम से आप देख रहे हैं। घर है, कल कारखाने हैं, भांति भांति की इमारतें हैं, और जो भी दैनिक जीवन में आप जिन भी वस्तुओं का उपयोग करते हैं वह सभी संसाधनों की श्रेणी में आते हैं। आगे देखते हैं, कुछ ऐसी विशेषताएँ होती हैं जो संसाधनों को संसाधन बनने के लिए आवश्यक होती हैं। कब हम उन्हें संसाधन रख कह सकते हैं या संसाधनों की श्रेणी में रख सकते हैं, तो वो क्या-क्या चीज़ें हैं। सबसे पहले उसकी उपयोगिता, उसके उपरांत उसका मूल्य और फिर है पेटेंट। एक एक करके उनको देखते हैं। सबसे पहले उपयोगी या उपयोगिता, एक वस्तु अथवा पदार्थ की उपयोगिता अथवा प्रयोज्यता उसे संसाधन बनाती है। किस चीज की कितनी जरूरत है। अगर मनुष्य को आपको भोजन की आवश्यकता है तो भोजन की आवश्यकता है भूख को मिटाने के लिए, जल की आवश्यकता है प्यास को बुझाने के लिए, हवा की आवश्यकता है श्वास लेने के लिए, ऑक्सीजन की आवश्यकता है, शिक्षा की आवश्यकता है, चिकित्सा की आवश्यकता है। तो ये आवश्यकता ही क्या बनाती हैं, ये संसाधन को उसकी उपयोगिता के आधार पर उसका रूप निर्धारित करती हैं। तो ये खास उनकी विशेषताओं में आता है। इसके उपरांत है मूल्यवान होना। संसाधन मूल्यवान होते हैं, इसका प्रयोग अथवा उपयोगिता ही इसे मूल्य प्रदान करती है। किस चीज का क्या मूल्य होगा ये निर्धारित किस पे होता है, ये निर्धारित किया जाता है उसकी उपयोगिता से। अतः हम कह सकते हैं सभी संसाधन क्या होते हैं, मूल्यवान होते हैं। मूल्य का अर्थ यहां पर क्या है, यहां महत्व है, किस चीज की कितनी जरूरत है। कुछ संसाधनों का आर्थिक मूल्य होता है, जैसे धातुओं का आर्थिक मूल्य। तो संसाधन अलग-अलग हैं, कुछ संसाधनों का आर्थिक मूल्य हो सकता है, कुछ का आर्थिक मूल्य नहीं हो सकता है। जैसे आप किसी पर्यटक स्थल पर घूमने गए और वहाँ का दृश्य या प्राकृतिक नज़ारा आपको बहुत मनमोहक लगा, तो उसका आप अपनी वैल्यू नहीं है, वो है अलग तरीके से एक्सप्रेस किया जाएगा, अलग तरीके से बताया जाएगा। देर आप सुबह उठे, उठने के बाद आपने देखा एक मनोरम दृश्य सूर्योदय हो रहा है, तो वह आपको बहुत अच्छा लगा, आप उसकी तस्वीर दूसरों को बता सकते हैं, तो उसका अपना आर्थिक मूल्य हर व्यक्ति विशेष के आधार पर निर्धारित किया जाता है। जैसे कुछ संसाधनों का आर्थिक मूल्य नहीं होता है, जैसे हमने अभी बात की एक मनोरम भूदृश्य का आर्थिक मूल्य नहीं होता है। इसके बाद है पेटेंट। ये बहुत एक खास चीज होती है पेटेंट, कि कोई वस्तु की खोज की जाए, आविष्कार किया जाए और आविष्कार करने के बाद किसी व्यक्ति विशेष के नाम से वह जानी जाए या कह सके उसके अधिकार क्षेत्र में रहे, तो वह उस वस्तु का क्या कहलाता है, पेटेंट कहलाता है। मैं आपको जानकारी दे दूं कि थॉमस अल्वा एडिसन जो विश्व में जो विख्यात हुए बल्ब के आविष्कार के लिए, उनके नाम पर विश्व में सर्वाधिक पेटेंट आज मौजूद है। देखते हैं परिभाषा क्या है पेटेंट की। इससे तात्पर्य है किसी विचार अथवा आविष्कार पर एकमात्र अधिकार से है। जैसे दादी के घरेलू नुस्खे का आज वाणिज्यिक मूल्य नहीं है। आपकी दादी माँ घर पे बहुत सारे इलाज कर सकती है, पर आज वो दुनिया भर में नहीं जाने जाते। परंतु अगर उनका पेटेंट करवा लिया जाए तो उनका वाणिज्यिक मूल्य हो जाएगा, यानी कि उनका कमर्शियल वैल्यू हो जाएगी। लेकिन यदि वह पेटेंट कराने के उपरांत मेडिकल फर्म द्वारा बेचे जाते हैं तो दादी माँ के नुस्खे भी क्या हो सकते हैं, मूल्यवान हो सकते हैं, बशर्ते उनका पेटेंट कराना आवश्यक होगा। आगे देखते हैं, पदार्थों को संसाधन में परिवर्तन करने के लिए कुछ महत्वपूर्ण कारक होते हैं कि बहुत सारी चीज़ें हैं जो उपलब्ध हैं, उन्हें हम संसाधन कह सकते हैं, परंतु उसको प्रभावित क्या कारक करते हैं उनको हम देखेंगे, या परिवर्तन कौन से कारक उनको परिवर्तन कर रहे हैं उसके ऊपर नज़र डालते हैं। सबसे पहले है समय। समय के अनुसार बहुत सारे बदलाव हुए। समय के अनुसार आप देख रहे हैं पहिए का आविष्कार हुआ। पहले आदिम अवस्था में आप देखें किस तरीके के लकड़ी के पहिए तैयार किए जाते थे और भांति-भांति से आज प्रौद्योगिकी के इस्तेमाल से किस तरीके से तकनीक के विकास से, बुद्धि विवेक से, विज्ञान के अनुसंधानों से, नवाचारों से किस तरीके से एक बदलाव आ गया है संसाधनों में, वो हम देख सकते हैं। तो इसके अंतर्गत एक समय महत्वपूर्ण घटक आता है। दूसरा है प्रौद्योगिकी। प्रौद्योगिकी का मतलब होता है टेक्नोलॉजी। टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजी से तात्पर्य है किसी कौशल को करने अथवा वस्तु बनाने में नवीनतम ज्ञान का अनुप्रयोग ही क्या कहलाता है, टेक्नोलॉजी कहलाता है। किसी काम को हम करें और उसमें एक नवीनतम ज्ञान का समावेश करें, उस ज्ञान को उसमें इंक्लूड करते हैं, तो वह क्या कहलाएगी, टेक्नोलॉजी कहलाएगी। आगे देखते हैं, लोगों के विचार, ज्ञान, आविष्कार और खोज ही हैं जो और अधिक संसाधनों की रचना कर सकते हैं। मन, मतलब है कि इंसान समय-समय के साथ उसकी ज़रूरतें बदलती गई और समय के साथ उसने अपने बुद्धि विवेक, प्रौद्योगिकी के इस्तेमाल से संसाधनों में बहुत सारे परिवर्तन कर दिए। प्रत्येक खोज अथवा आविष्कार से बहुत से अन्य खोज एवं आविष्कार होते हैं। आप ये चित्र से देख सकते हैं किस तरीके से आदिम अवस्था से पत्थर का पहिया, लकड़ी का पहिया और बदलते बदलते आज टायर और पूरी तरीके से युग में क्रांति इस पहिए ने ला दी है। इसी तरीके से जैसे आग की खोज हुई, और आग की खोज के साथ साथ कई सारे बदलाव देखने को मिले। जो भोजन में मज़ा पकने के बाद आता है, वह एक आग की खोज के बाद ही देखने को मिलता है। खाना पकाने की पद्धति का प्रचलन होना आग की खोज के बाद, पहिए के आविष्कार से परिवहन की नवीनतम विधियों का विकास होना जो विश्व भर में देखा जाता है, आप भली भांति इसको जानते हैं। इसी तरीके से जल विद्युत बनाने की प्रौद्योगिकी, जिसे हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी कहते हैं, वो भी एक है कि जल किस तरीके से अनवरत पृथ्वी पर बहता था, पर मानव ने उसको अलग-अलग उपयोगों में सिंचाई के रूप में ले रहा है, पीने के काम में ले रहा है, नहाने के काम में ले रहा है। मतलब जल के बिना पृथ्वी पर जीवन संभव नहीं है, परंतु उसी जल से उसने बिजली बनाना शुरू किया, ऊंचाई से उसको बांधों से गिराया, जलप्रपातों से ऊंचाई से जब उसने गिरते देखा तो किस तरीके से टरबाइन लगाकर उसने जल विद्युत बनाना सीखा। तो ये देखिए, जल से ऊर्जा उत्पन्न करने का एक महत्वपूर्ण संसाधन उसे बना दिया। तो इसी के साथ नमस्कार, फिर मिलेंगे अगले टॉपिक में। जब तक के लिए जय हिंद।
बच्चों, आज हमने पढ़ा है कक्षा छः में सामाजिक विज्ञान विषय में हमारे अतीत बुक से आखेट, खाद्य संग्रह से भोजन उत्पादन तक आरंभिक मानव। कक्षा सात में विज्ञान विषय में प्राणियों में पोषण अध्याय से अभ्यास प्रश्न भाग तीन व कक्षा आठ में सामाजिक विज्ञान विषय में संसाधन और विकास भूगोल बुक से संसाधन एक परिचय। बच्चों, कल हम पढ़ेंगे कक्षा छः में हिंदी विषय में वसंत एक बुक से नादान दोस्त भाग एक, कक्षा सात में सामाजिक विज्ञान विषय में हजारों वर्षों के दौरान हुए परिवर्तनों की पड़ताल, नए सामाजिक एवं राजनीतिक समूह भाग दो व कक्षा आठ में विज्ञान विषय में फसल उत्पादन एवं प्रबंध अभ्यास प्रश्न भाग चार।
बच्चों, हमारे इस कार्यक्रम के कंटेंट पार्टनर हैं मिशन ज्ञान तथा इस कार्यक्रम में तकनीकी सहयोग UNICEF, Sterlite, Aid India Foundation एवं पिरामल फाउंडेशन द्वारा प्रदान किया जा रहा है।
बच्चों, आपको यह कार्यक्रम कैसा लगा? अपने सुझाव अवश्य दें। कार्यक्रम से संबंधित आपके सुझाव हमें ईमेल और डाक द्वारा भेज सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है feedback dot Shiksha Darshan two zero two one at the rate Gmail dot com और डाक का पता है निदेशक Rajasthan राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद, 111 सहेली मार्ग, सहेलियों की बाड़ी के सामने, Udaipur three one three double zero one.